हे दोस्तों, welcome to Wifi Classes. मेरा नाम है गौरव और आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ईडियम एंड फ्रेजेस का पार्ट वन लेकर आया हूँ दोस्तों। इस वीडियो को देखने के बाद आपको मज़ा आ जाएगा और आप कहेंगे क्या वीडियो था भाई, मज़ा आ गया, क्योंकि मैं आपको 15 इडियम्स एंड फ्रेजेस पढ़ाऊंगा शानदार वाले, जो कि CHSL exam में आ चुके हैं 2015 में ऑलरेडी और आने के फुल चांसेस है भाई। तो ईमानदारी से पढ़ना, बहुत मज़ा आएगा आपको और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। देखो भाई, सारे के सारे इडियम्स 2015 में पूछे जा चुके हैं, कोई चेक भी कर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पहला देखो ईमानदारी से, to play ducks and drakes, इसका मतलब क्या होता है दोस्तों? इस ईडियम का मतलब होता है टू स्पेंड लेविशली, मतलब बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करना, है ना। बहुत ज़्यादा कुछ आपके कुछ ना कुछ कोई ना कोई दोस्त ऐसे होंगे, रईस होंगे जो बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करते हैं, छोटी छोटी चीज़ें, हाँ भाई ये खरीद लो, एक काम करो ये जूता खरीद लो, ये खरीद लो, कपड़े खरीद लो। तो कुछ लोग होते हैं जो to play ducks and drakes उस ईडियम को यही बोलते हैं। तो उसको याद कैसे रखेंगे, मतलब to play ducks and drakes, मैंने ऐसे याद कर लिया कि मतलब पूरे डक्स मतलब बतख वगैरह बोलते हैं, डक्स एंड ड्रेक्स, इन सब चीज़ों को मतलब डक्स से मैंने बना लिया मुर्गी टाइप का। तो ये मुर्गी मुर्गी खरीदने, मुर्गा खरीदने में बड़ा स्पेंड करते हैं कि हाँ भाई जाओ ये छः छः रुपये पकड़ो, जाओ काला मुर्गा लेके जाओ, अपन काट के बनाएंगे और खाएंगे बढ़िया। तो इस तरीके से मैंने लिंक कर लिया, मुझे याद हो गया, तो आपको भी याद होगा टू स्पेंड लेविशली। सेकेंड है अ क्लोज फिस्टेड पर्सन, इसका मतलब दोस्तों होता है माइजर, कंजूस। कोई ना कोई तो आपकी ज़िंदगी में होगा ज़रूर जो बहुत ज़्यादा कंजूस होगा, बिल्कुल पाँच रुपये निकालने में बिल्कुल उसकी मतलब हालत ख़राब हो जाएगी, पसीना पसीना हो जाएगा, वो भैया कहाँ से निकालूँ पाँच रुपये में। तो कुछ लोग आपकी ज़िंदगी में ज़रूर होंगे, उसको आप बोलेंगे क्लोज फिस्टेड पर्सन। इंग्लिश में आप ऐसे यूज़ करेंगे कि यार आपका कोई दोस्त है, आप बोलेंगे he is such a close fisted person, इस तरीके से बोलेंगे क्योंकि बहुत कंजूस है वो। मान लो आप बीस बीस रुपये मिला रहे हो लेकिन वो बीस रुपये भी नहीं मिलाएगा, मतलब सबका खा लेगा लेकिन बीस रुपये मिलाने में जब बात आएगी तो हार्ट अटैक, ऐसे लोग भी हैं, है ना, फर्जी से, तो उसको बोलते हैं माइजर। ध्यान रखने वाली बात यह है कि क्लोज फिस्टेड पर्सन को क्या बोलते हैं, माइजर, कंजूस, है ना, जो कि ऐसा होना नहीं चाहिए। थर्ड है दोस्तों बर्ड्स आई व्यू। इनका मतलब क्या होता है, इस ईडियम का मतलब होता है आ ओवरव्यू। मतलब ये होता है जैसे पेपर में आप कैसे सरसरी निगाह मारते हो, हाँ भैया आज पंजाब में ये हो गया, राजस्थान में ये हो गया, हरियाणा में ये हो गया और मध्य प्रदेश में ये हो गया, सीएम ने ऐसा बोल दिया, प्रधानमंत्री कहाँ चले गए। तो आप जो पेपर में सरसरी निगाह मारते हो ना, उसी को बोलते हैं बर्ड्स आई व्यू। तो ये क्वेश्चन आ सकता है और आ चुका है ऑलरेडी, उसको बोलते हैं ओवरव्यू लेना। ओके दोस्तों, ध्यान रखिएगा, इस तरीके से आप याद करेंगे आपको बहुत हेल्प मिलेगा। फोर, फोर्थ क्या है, keep the wolf away from door. इसका मतलब होता है दोस्तों टू कीप ऑफ स्टार्वेशन, मतलब भुखमरी से दूर रहना, है ना, जो गरीबी भुखमरी से दूर रहना, इसको बोलते हैं keep the wolf away from door. कई बार आ चुका है, इसको याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। To keep the wolf away from door मतलब होता है टू कीप ऑफ स्टार्वेशन, गरीबी भुखमरी से दूर रहना भाई मेरे, ठीक है, इसका मतलब ये होता है, ठीक है।
फिफ्थ वाला देखो lay it on the thick इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है एन एग्जेजरेशन मतलब एग्जेजरेशन मतलब होता है बड़ा चढ़ाकर बताना कोई चीज़ों को। तो उसको बोलते हैं lay it on the thick अगर ये ईडियम आ गया तो इसका मतलब है एन एग्जेजरेशन मैंने कैसे याद रखा था? मैंने ऐसे याद रखा था कि भैया एक मेरा दोस्त है, मैंने उससे पूछा, क्यों भाई, कहाँ गए थे? तो भैया वो लेके पिला वो और उसने दुनिया भर की बात बता दी, भैया मंदिर गए थे, फिर हमने इधर चप्पल खरीदी, फिर हमने जूता खरीद लिए, फिर हम ये गए, फिर हमने घंटी खरीद ली, फिर पुंगा खा लिया हमने, फिर खाना खा लिया, फिर इधर चलेगा, उधर चलेगा, दुनिया भर की बात मतलब वो लेके पिला और उस कहानी बता दी पूरी उसने। इतना बड़ा चढ़ा के बता रहा था, फिर हमने पाँच सौ रुपये का दान पेटी में ये डाल दिया, वो डाल दिया मतलब बड़ा चढ़ा के बता रहा था इंसान। तो उस तरीके से मैंने लिंक कर लिया कि lay it on the thick मतलब होता है to exaggerate an exaggeration okay आपको भी याद आना चाहिए, इस तरीके से याद रखिए, बहुत हेल्प मिलेगी। और भाई क्वेश्चन यहीं से आते हैं, इसलिए अच्छे से पढ़ लेना। ठीक है दोस्तों? सिक्स्थ है आउट ऑफ़ शॉर्ट्स इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है इल और सिक या तो आप बीमार हो, है ना? या थोड़े दुखी टाइप के हो अपसेट हो, इसका मतलब होता है आउट ऑफ़ शॉर्ट्स अगर कोई बोलेगा why are you looking out of sorts इसका मतलब है तुम अपसेट क्यों दिख रहे हो? तो ये ईडियम का मतलब अपसेट या फिर इल और सिक होता है। ओके सेवन्थ वाला कैसे याद रखेंगे? सेवन्थ वाला है भाई to set the Thames on fire oh my god बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बहुत शानदार। इसका मतलब होता है to do a heroic deed ऐसा होता है to set the Thames on fire मतलब मैंने ऐसे लिंक किया था और याद रखने वाली बात यह है कि मतलब तुमने आग में से खेल के आए हो। आग में से खेल का कोई काम करा है जो कि हर कोई नहीं कर पाता, लेकिन आपने हीरो की तरह काम किया है, आग में से किसी किसी को बचा के ले आए। तो इस तरीके से आप याद रखेंगे कि to set the Thames on fire मतलब होता है to do a heroic deed hero की तरह काम करना मतलब एक ऐसी सिचुएशन थी जहाँ से निकलना बहुत नामुमकिन था, लेकिन उसके बाद भी आप उस सिचुएशन से निकल के आए और आपने धूम मचा दी। तो फिर आप बोलेंगे, यार you have set the Thames on fire इस तरीके से ईडियम यूज़ होगा। ओके दोस्तों तो याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। सारे के सारे इंपॉर्टेंट है और मैं पंद्रह लेकर आया हूँ। अगर आपको पसंद आएँगे पंद्रह और आप कोई कमेंट करके बोलेगा कि बाकी के और बना दो तो मैं पार्ट टू पार्ट थ्री लेकर आऊँगा और इसकी सीरीज़ स्टार्ट कर दूँगा। बट आप पे डिपेंड करता है कि आपको पढ़ना है कि नहीं। अगर पढ़ना होगा तो बताना आप, मैं ज़रूर वीडियो बनाऊँगा आपके लिए। ओके? एट्थ वाला है वेक्स्ड क्वेश्चन। वेक्स्ड क्वेश्चन मतलब क्या होता है दोस्तों? इसका मतलब होता है कंट्रोवर्शियल इशू, है ना? बहुत इंपॉर्टेंट है। वेक्स्ड क्वेश्चन मतलब होता है कंट्रोवर्शियल इशू। कुछ ऐसे इशू, कुछ ऐसे मुद्दे होते हैं भैया जी कि एस सी एस टी को जो कोटा लगता है मिलना चाहिए कि नहीं, जनरल को देना चाहिए कि नहीं, ये सब कंट्रोवर्शियल इशू होते हैं। तो इसी को बोलते हैं वेक्स्ड क्वेश्चन। बहुत घिसे पिटे टाइप के क्वेश्चन जो कि बहुत कंट्रोवर्सी क्रिएट करते हैं। तो आपको याद रखना पड़ेगा वेक्स्ड क्वेश्चन मतलब कंट्रोवर्शियल इशू। ओके, नाइन्थ वाला बहुत शानदार है, ये याद रखने वाली बात है। फ्लाइंग विजिट, इसका मतलब क्या होता है दोस्तों? फ्लाइंग विजिट का मतलब होता है अ वेरी शॉर्ट विजिट। कोई आपका दोस्त होता होगा जो मतलब इधर उधर से बाहर से आता होगा और आपके घर मात्र पाँच मिनट आता होगा और पानी पी के प्रेम से बेचारा चला जाता होगा फटाक से, नहीं यार मेरे को बहुत टाइम है, मेरे को जाना है, मेरे को जाना है। इस तरीके से कुछ ना कुछ तो होंगे लोग जो बहुत छोटी सी विजिट करते हैं, जो कि अच्छी बात है। कुछ लोग सिर्फ मिलने के लिए आते हैं, मेहमान लोगों से मिलने के लिए आते हैं, पाँच मिनट दस मिनट बैठेंगे, चाय वाय पियेंगे और प्रेम से घर चल जाएंगे। लेकिन कुछ लोग इतने फर्जी होते हैं भैया, वो तो प्लान बना के आते हैं कि अब तो कम से कम दो हफ्ता रुकना भैया, है ना? दो हफ़्ते रुकना है और दो हफ़्ते में हिलना नहीं है। तो बहुत हालत ख़राब हो जाती है, बेचारा आदमी उसका सम्मान करते करते उसकी हालत ख़राब हो जाती है। अभी के लिए इतना याद रखना है कि फ्लाइंग विजिट मतलब होता है अ वेरी शॉर्ट विजिट जो कि सबको करना चाहिए, आपको भी करना चाहिए। टेंथ वाला देखो भाई, टेंथ कैसे याद रखेंगे? टेंथ वाला है किथ एंड किन, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब होता है दोस्तों रिलेटिव्स, है ना? इस ईडियम का मतलब क्या होता है? रिलेटिव्स। किथ एंड किन मतलब ऐसा मान के चलो कि जैसे आ, मतलब जैसे बॉलीवुड इंडस्ट्री है, बॉलीवुड इंडस्ट्री में क्या होता है, नेपोटिज्म चलता है, भाई भतीजावाद चलता है। वहाँ क्या होते हैं, अपने रिश्तेदारों को, अपने रिलेटिव्स लोगों को सबसे पहले आगे लाया जाता है, उसको हीरो बनाया जाता है या उसको हीरोइन बनाया जाता है, और बाकी लोग भले ही कितने टैलेंटेड हों उनको चांस नहीं मिलता। तो ये सच है। तो किथ एंड किन मतलब होता है रिलेटिव्स, है ना? जैसे सलमान खान है, सलमान खान का दामाद जो है, तो सलमान खान की बहन नॉर्मल सी है, तो उससे भी शादी कर ली उसने बड़े सेल्फिश तरीके से, भाई कि मैं हीरो बन जाऊंगा, तो सलमान खान ने उसको लॉन्च कर दिया, तो वो रिलेटिव्स में आ गए। तो इस आप बोल सकते हैं कि भैया वो बंदा जो है सलमान का दामाद, मेरे को नाम याद नहीं आ रहा, वो किथ एंड किन है सलमान का। इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। ओके, पक्का आपको समझ में आ रहा होगा और लग रहा होगा कि यार कंटेंट कितना बढ़िया है और सारा कुछ इंपॉर्टेंट और क्वालिटी वाला है। ओके, बाकी के पांच और फटाफट देखते हैं और वीडियो खत्म, और आपका टाइम पूरा यूज हो जाएगा और आपको बहुत कुछ सीखने को मिल जाएगा। इलेवंथ वाला क्या है, a drop in the bucket. बहुत शानदार ये ये ईडियम कैसे यूज़ करेंगे, इसका मतलब क्या होता है पहले वो सुनो आप। A drop in the bucket मतलब होता है अ वेरी इनसिग्निफिकेंट अमाउंट, मतलब बहुत ही कम मात्रा में। जैसे मैं बोलूँगा कि my knowledge in the economics subject is just like a drop in the bucket, समझ रहे हो? एक बार फिर से बोलूँगा, मतलब मेरा इकोनॉमिक्स में जो नॉलेज है वो ड्रॉप इन द बकेट के बराबर है, बहुत ही कम है। तो मैं कैसे बोलूँगा, my knowledge in the economics is just like a drop in the bucket. समझ में आया मैं क्या बोल रहा हूँ? इस तरीके से ईडियम्स को यूज़ करते हैं, और जहाँ भी कोई बंदा ईडियम्स यूज़ करता है ना, बड़ा अच्छा लगता है भाई, है ना। एक दिन मैं क्या विराट कोहली का इंटरव्यू देख रहा था, तो उसने क्या बोला, एक बंदे ने उससे कुछ पूछा तो उसने, विराट ने बोला लेट बायगॉन्स बी बायगॉन्स, ये बोला उसने। अब मैंने पढ़ा हुआ था कि लेट बायगॉन्स बी बायगॉन्स का मतलब क्या होता है। उसका मतलब ये होता है कि पुरानी बातों को छोड़ो भाई और आगे बढ़ो। तो अगर मुझे पता नहीं होता तो मैं समझ नहीं पाता कि भाई विराट भाई ने क्या बोल दिया, अपने दिमाग से तोता की तरह ऊपर से उड़कर निकल जाता और कुछ समझ में नहीं आता। इसलिए ईडियम्स का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है और एग्जाम में मोस्टली पूछते हैं और बहुत क्वेश्चन आते हैं, इसलिए आपको याद रखना पड़ेगा। A drop in the bucket, a very insignificant amount. Twelfth वाला देखो भाई, to be in a fix. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है इन अ डिफिकल्ट सिचुएशन दोस्तों। To be in a fix मतलब मैंने ऐसे याद किया था कि भैया आप कहीं जाकर फिक्स हो गए हो, मतलब वहाँ से आगे बढ़ ही नहीं पा रहे हो आप, तो आप डिफिकल्ट सिचुएशन में पहुँच गए हो। मतलब यहाँ से भागते भागते गए और यहाँ दीवार थी, यहाँ बड़ी दीवार थी, अब यहाँ आके आप रुक गए, मतलब फिक्स हो गए यहाँ, क्योंकि आगे तो रास्ता है ही नहीं, तो आप डिफिकल्ट सिचुएशन में फंस गए और वहाँ से बहुत सारे गुंडे लोग आपको मारने के लिए आ रहे हैं, तो आप डिफिकल्ट सिचुएशन में फंस गए। इस तरीके से मैंने याद किया था, आपको भी समझ में आ रहा होगा मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है।
थर्टीन देखिए भाई, to break the ice, oh my god, बहुत शानदार। ये कैसे याद रखेंगे दोस्तों आप? इस ईडियम का मतलब होता है टू स्टार्ट अ कन्वर्सेशन। बहुत ही शानदार है। जैसे आप कहीं गए हो, कॉलेज में बैठे हो, आपका फ्रेंड बैठा है, मान लो एक लड़की बैठी है बढ़िया सी, है ना, शानदार सी लड़की बैठी है और आप यहाँ बैठे हो और आप सोच रहे हो कि बहुत अच्छी मैं उससे बात करता हूँ, हाय हेलो कुछ भी बात करता हूँ कॉलेज के बारे में जो भी है, तो वो भी बात नहीं कर रही, आप भी बात नहीं कर रहे, लेकिन फिर आपने हिम्मत करी कि हे भगवान, अब हनुमान जी का नाम लेके, हनुमान जी नहीं, हनुमान जी तो ब्रह्मचारी थे, किसी दूसरे का नाम कृष्ण भगवान का, वो थे ना फ्लर्ट वाले, कृष्ण भगवान फ्लर्टी इंसान थे, तो उनका नाम लेके जाओ, एक कृष्ण कन्हैया अब मेरे को बचाना। तो भैया तुम गए और उस लड़की से जाके हेलो हाय बोला तुमने, मतलब तुमने कन्वर्सेशन को स्टार्ट कर दिया। तो तुम ऐसे बोलोगे अपने दोस्त से कि भैया we were sitting alone है और we were not talking to each other but finally I break the ice, ऐसा बोलोगे, आई ब्रोक द आइस, तो मैंने स्टार्ट कर दिया, मैंने कन्वर्सेशन स्टार्ट कर दी। ये बहुत अच्छा ईडियम है दोस्तों, आपको पता भी होना चाहिए और आप यूज़ भी कर सकते हैं। टू ब्रेक द आइस मतलब होता है कन्वर्सेशन को स्टार्ट करना। जब शांति, सारे शांति से माहौल बना हो, मतलब आपके घर में कोई आया हो, मतलब रिश्तेदार आए हो और कोई बात नहीं कर रहा हो और आपने बात करने स्टार्ट कर दी हो, मतलब आपने ब्रेक कर दिया इसको, क्यों आपने स्टार्ट कर दी कन्वर्सेशन को। ओके, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। सेकंड लास्ट क्या है दोस्तों? सेकंड लास्ट है in a nutshell. Oh my god, ये भी बहुत शानदार है। इन अ नटशेल मतलब होता है ब्रीफली एंड कंसाइजली। इसका मतलब ये होता है कि सौ बात ना बता के संक्षेप में, समरी में छोटी सी बात बता दो। जैसे आप कहीं मार्केट में गए हो और आपने कुछ सामान लेकर आए हो, तो आप ये नहीं बताओगे भैया हम गए थे, फिर हमारी गाड़ी पंचर हो गई, फिर हमने पंचर बनवाया, फिर वो दस रुपये नहीं थे हमारे पास, फिर हमने पेटीएम किया, फिर ये गए, फिर हम मॉल में गए, फिर हमने इधर पार्क करी। ये दुनिया भर की बात बताने सीधा बताओ भैया हम गए और हमने वहाँ से गाड़ी खरीद के लेके आ गए। तो इसको बोलते हैं नटशेल। समझ में आ रहा है? बिल्कुल संक्षेप में छोटी सी बात बता दो, ऐसे खींचो मत फालतू की, इसको बोलते हैं ना नटशेल। ओके दोस्तों, आपको समझ में आ रहा होगा। लास्ट देखो और शानदार है, उसके बाद वीडियो खत्म। फिफ्टींथ है अ लाइव वायर। इसका मतलब क्या होता है दोस्तों? लाइव वायर मतलब होता है लाइवली एंड एक्टिव, मतलब बहुत ज़्यादा जिंदा दिल और एक्टिव जो बंदा होता है ना उसको लाइव वायर बोलते हैं, है ना। जैसे मैं अपने आप को लाइव वायर समझता हूँ, मैं एक्टिव हूँ तो हूँ तो हूँ, तो मतलब मेरे को ऐसा बिलीफ है कि I am a live wire. अच्छा एग्जाम्पल अच्छा वाला देता हूँ मैं, रणवीर सिंह को देखा है? Ranveer Singh is a live wire. Ranveer Singh बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक है, इंथुजियाज्म में रहता है, बहुत ज़्यादा एक्टिव है, बहुत ज़्यादा मतलब बढ़ चढ़ के हिस्सा लेता है, पार्टिसिपेट करता है चीज़ों में, बहुत अच्छी बात करता है, बहुत एक्टिव है, तो उसको बोल सकते हैं कि Ranveer Singh is a live wire. और if you want to succeed in your life then you have to become a live wire. आपको भी लाइव वायर बनना पड़ेगा। ऐसे मनगुना की तरह अगर रहोगे ना तो फिर कुछ नहीं होगा। बेटर है कि आपको टैलेंटेड बनना पड़ेगा, स्किल्स सीखो, कम्युनिकेशन स्किल्स डेवलप करो, ऐसे जिंदा दिल इंसान बनो, लोगों से बात करो, फिर देखो आप धूम मचाओगे, है ना। तो लाइव वायर मतलब क्या होता है? लाइवली एंड एक्टिव। चलो दोस्तों एक बार रिवाइज करवा देता हूँ, है ना, और एक क्वेश्चन पूछूंगा, आप आंसर दीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट IDIOMS की बात चल रही है दोस्तों। पहला क्या है? To play ducks and drakes मतलब होता है to spend lavishly. A close fisted person मतलब अ माइजर, कंजूस। बर्ड्स आई व्यू मतलब होता है ओवरव्यू, पेपर की सरसरी निगाह देखते हो ना वो। फोर्थ है keep the wolf away from the door मतलब होता है टू कीप स्टार्वेशन, भुखमरी से दूर रहना।
फिफ्थ वाला है लेट ऑन द थिक मतलब होता है एन एग्जेजरेशन, बढ़ा चढ़ा कर बताना है ना। इधर लेके पहले तो दुनिया भर की बात बता दी, हम ये करेंगे, हमारे दादा ये करवा रहे हैं, हमने इतनी प्रॉपर्टी खरीद ली है, हमने इतने सत्तर लाख का बंगला खरीद लिया है, फिर ये कर लिया है, इसका नाम पर करवा देंगे, इसको बोलते हैं एग्जेजरेशन करना। तो इसका मतलब ये होता है, ठीक है। सिक्स्थ वाला है आउट ऑफ सॉर्ट्स मतलब होता है इल और सिक और अपसेट, आप दुखी निराश हो उसको बोलेंगे out of sorts. To set the Thames on fire, कोई ऐसी सिचुएशन जो बहुत टफ थी लेकिन आपने वहाँ से भी धूम मचा के आ गए, वहाँ से भी हीरो की तरह काम करके आ गए, निकल के आ गए, मतलब to set the Thames on fire. मतलब आप जैसे कोई रनिंग में पार्टिसिपेट किया, सबको पता था कि आप कभी नहीं जीतोगे, लेकिन आप जीत के आ गए उस रेस को, तब बोलेंगे भैया कि आपने you have set the Thames on fire. Eighth है वेक्स्ड क्वेश्चन मतलब होता है controversial issue, S C S T का मुद्दा, ये कंट्रोवर्शियल इशू है, it is a vexed question. Ninth वाला है फ्लाइंग विजिट मतलब होता है भाई साहब थोड़ी देर की विजिट, आपके यहाँ कोई रिलेटिव आते हैं, पाँच मिनट के लिए आते हैं, पानी वानी पी के प्रेम से बेचारे चले जाते हैं, मतलब वेरी शॉर्ट विजिट। टेंथ होता है किथ एंड किन, रिलेटिव्स मैंने बता दिया, सलमान खान और उसका दामाद, रिलेटिव्स, किथ एंड किन इसको बोलते हैं। इलेवंथ है ड्रॉप इन द बकेट मतलब होता है बहुत इनसिग्निफिकेंट अमाउंट, बहुत ही कम मात्रा में। My knowledge in the economic subject is just like a drop in the bucket. Twelfth है to be in a fix, in a difficult situation, fix हो गए, दीवार थी इधर आकर रुक गए, इधर से लोग मारने के लिए आ रहे हैं अपन को, आपको जगह नहीं है, आप फिक्स हो गए, मतलब आप डिफिकल्ट सिचुएशन में आ गए। थर्टींथ है टू ब्रेक द आइस होता है to start a conversation. Fourteenth है in a nutshell, briefly and concisely, short में बता दो उस बात को, बहुत ज़्यादा मत खींचो। फिफ्थ, फिफ्टींथ है a live wire, Ranveer Singh is a live wire, lively and active. Question ये है भैया कि किथ एंड किन मतलब क्या होता है और क्या होता है, और set the Thames on fire मतलब क्या होता है। कमेंट बॉक्स यूज़ करो और दिल खोल के लिख दो मेरे यारों, क्योंकि मैं कमेंट बॉक्स में देखता हूँ, पढ़ता हूँ कि किसने कमेंट किया। तो कमेंट करना बहुत ज़रूरी है, आपके सबकॉन्शियस माइंड में चला जाएगा। और लास्ट बात, thanks for watching my beautiful friends, आप बहुत शानदार लोग हो और खूब मेहनत करो, आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। और if you really like this video then you must subscribe this channel my friend. अगर वीडियो सच में पसंद आया हो, कुछ लगा हो कि वैल्यूएबल कंटेंट था, काफ़ी कुछ सीखने को मिला, तो भाई आंख बंद करके सब्सक्राइब कर लो, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। ऐसे ही शानदार शानदार वीडियो मिलेंगे छोटे छोटे, जिसमें आपका टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं होगा और आपको वर्ल्ड क्लास कंटेंट मिलेगा। तो सब्सक्राइब करना इज़ मस्ट दोस्तों, और रिवीजन करते रहो, पाँच छः घंटे हर दिन पढ़ाई करो, हर दिन पढ़ाई करोगे, हर दिन पूरे बारह के बारह महीने आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। बस इतनी सी बात थी। Thank you so much, never ever give up, be consistent towards your goal, consistent towards your goal. और कमेंट करके बता दो भाई वीडियो कैसा लगा। लास्ट बात तो ये थी इंपॉर्टेंट, कमेंट करना बहुत ज़रूरी है, तब मुझे पता चलेगा कि मैं क्या कर रहा हूँ। अगर कोई वीडियो चाहिए तो वो बताओ, मैं वो भी बनाऊंगा। ओके, चलो bye, thank you so much.